नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi Organic dairy farm में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे पशुओं के नवजात बच्चे के पोषक तत्वों की कमी से होने वाले रोग व निवारण के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, प्रायः पशुपालक भाई यह पकड़ नहीं पाते हैं कि यह शिकायत रहती है कि उनका नवजात बछड़ों में सही प्रकार से शारीरिक वृद्धि नहीं हो रही है। बछड़ियाँ पै
बछड़िया पैदा होते ही कमजोर और दुर्बल या फिर आँखों से दिखाई तक नहीं देता।
नवजात बछड़े बछड़ियों को आँखों से दिखाई नहीं देता है। नवजात बछड़ों में इस तरह की परेशानी के लिए अनेकों कारण हैं। प्रमुख कारण शरीर में विटामिन और खनिज मिश्रण की कमी का कारण भी हो सकता है या इसके पीछे इसकी मात्रा शरीर में सूक्ष्म रूप से ही आवश्यक है, क्योंकि 14प्रकार के खनिज लवण पशु शरीर के आवश्यक होते हैं। इनमें से काफ़ी खनिज लवण आहार द्वारा प्राप्त हो जाता है। खनिज लवण में calcium, magnesium, potassium, chlorine, copper, cobalt एवं जिंक के नाम शामिल हैं। इन खनिज तत्वों की कमी के कारण पशुओं में विकृतियाँ दिखाई देने लगती है, जो कि इस प्रकार है। खनिज तत्वों की न्यूनता के कारण पशुओं में विकृतियाँ, नवजात बछड़ बछड़ों या पशुओं में रक्तहीनता, शारीरिक वृद्धि में रुकावट, मादा पशुओं में प्रजनन संबंधित रोग, कैल्शियम की कमी से रिकेट्स रोग, मैग्नीशियम की न्यूनता से घास टिटने टिटेनी रोग, मैग्नीशियम की न्यूनता या कमी से घास टिटेनी रोग टीटेनी रोग, आयोडीन की कमी से घेंघा रोग, कोबाल्ट की कमी से त्वचा रूखा, दस्त होना, कम आहार खाना, अत्यधिक मृत्यु दर, कैल्शियम और फास्फोरस 2.1 अनुपात में हो, होता है। इसके अनुपात के असमानता के कारण रिकेट्स रोग होता है। इसमें हड्डियों की वृद्धि अवरुद्ध हो जाती है और घुटनों में सूजन तथा कठोरता दिखाई पड़ती है। कमर या पीठ चाप की तरह कभी-कभी पूंछ तथा उठा हुआ दिखाई देता है।
अगर ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद।
है। चाल में परिवर्तन, शारीरिक असंतुलन, जब हल्की चोट या फिसलन से गिरने के कारण अस्थि भंग अस्थि भंग हो जाता है। कभी-कभी बच्चे जन्म से अंधा पैदा होते हैं, यह विटामिन ए की कमी के कारण होता है। दोस्तों, प्रायः यह देखा जाता है कि गर्भावस्था में पशुपालक भाई गाय को हरे चारा से वंचित रखते हैं। उनका सीधा प्रभाव पेट में पल रहे बच्चों के ऊपर होता है। फलतः प्रसव के बाद बछड़े के आँख की रोशनी की कमी हो जाती है। नवजात बछड़ों के विटामिन ए और खनिज मिश्रण के कमी को दूर करने के लिए उपचार इस प्रकार से होना चाहिए। रिकेट्स रोग का उपचार विटामिन ए का एक एम्बुल सप्ताह में दो बार मांस में लगाएँ। कैल्शियम फास्फोरस युक्त इंजेक्शन पाँच मिली मांस में एक दिन में, एक दिन के अंतराल पर लगाना चाहिए। सैनकल सैनकल का इंजेक्शन पाँच मिली मांस में सप्ताह में दो बार लगाना चाहिए। खनिज मिश्रण का 10-10 ग्राम सुबह शाम ज़रूर देना चाहिए। मिल्क और आयोडीन की इंजेक्शन पाँच मिली मांस में सप्ताह में दो बार लगाना चाहिए। ये सारे जो इंजेक्शन हैं और मिनरल्स हैं, ये बछड़े को देना है या लगाना है। खनिज लवणों के कमी से होने वाले रोगों के इलाज, इनकी कमी से नवजात बछड़े में होने वाला रोग है टिटेनिक। यह रोग दो से चार माह के आयु वाले बछड़े या बछड़ियों में कैल्शियम और मैग्नीशियम की न्यूनता से होता है। इस रोग के लक्षण है, प्रारंभिक अवस्था में बछड़े अकड़ कर चलते हैं, गर्दन खड़ी रखते हैं, आँखों को मांसपेशियों में अकड़न आ जाना, झुकना, खांस लेने में कष्ट होना। रिकेट्स रोग का जो उपचार है, मैग्नीशियम कार्बोनेट या मैग्नीशियम ऑक्साइड चार से पाँच ग्राम प्रतिदिन देना है। यदि बछड़ा दूध पी रहा है तो दूध में भी मिलाकर पिलाया जा सकता है। मैग्नीशियम ऑक्साइड दाना मिश्रण में 2.5 ग्राम प्रतिदिन खिलाना चाहिए रोग से बचाने हेतु।
उसके बाद है क्लोरस क्लोरस हाइड्रेट देना भी श्रेय श्रेयस्कर होता है। श्वसन तथा पक्षाघात से बचाने के लिए क्लोरस हाइड्रो हाइड्रोट हाइड्रेट देना आवश्यक होता है। घेंघा रोग के कारण बछड़े में यह रोग आयोडीन की कमी के कारण होता है। इस रोग में थायराइड ग्रंथि का आकार तथा भार बढ़ जाता है, जिसकी कमी से था थायरोक्टिन हार्मोन्स का उत्पादन बहुत ही कम हो जाता है। कुछ खाद्य पदार्थ जैसे बंद गोभी, केले आदि खिलाने से आयोडीन की न्यूनता खत्म हो जाती है। बछड़ा भोजन के प्रति अरुचि दिखाता है, कमजोरी के कारण खड़े होने में असमर्थता हो जाता है।
बछड़ा खाना पीना छोड़ देता है और गले में सूजन हो जाता है।
के कारण अधिकांश पशुओं में मृत्यु हो जाती है। इस रोग से नवजात पशुओं को बचाने के उपाय है घेंघा रोग का उपचार। गर्भावस्था में पशु में पोटेशियम आयोडीन दो से चार ग्राम नमक में मिलाकर दें। खनिज मिश्रण लवण 10-10 ग्राम पशु को कम से कम ज़रूर खिलाएँ। आयोडीन युक्त नमक गर्भावस्था में अवश्य दें। मिल्क ऑफ आयोडीन पाँच मिली मांस में प्रति सप्ताह में दो बार अवश्य लगाएँ। दोस्तों, इस प्रकार आप नवजात बछड़े को इन जो रोग हैं, होने वाले रोग से आप उपचार या बचाव कर सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।